नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के स्टूडियो में ऑफकोर्स 10 Dream11 की विनिंग टीम्स मैं आपको दिखाने वाला हूं, लेकिन ये मैच है इंडियन डोमेस्टिक ओडी ट्रॉफी की जो मैच है राजस्थान वर्सेस कर्नाटका के बीच, RJS vs KAR के बीच की, जिसकी 10 Dream11 की विनिंग टीम्स मैं ऑफकोर्स दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैंने आपको मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर क्लिक कर लेनी है। और ऑफकोर्स आपने टीम नहीं बनाई तो नीचे क्रिएट टीम का ऑप्शन ज़रूर मिलता है, और साथ ही साथ my team पर जाके भी क्रिएट टीम कर सकते हैं। और यहाँ पे जाके क्रिएट टीम करना मतलब मल्टीपल टीम बनाना थोड़ा आसान रहता है, तो यही ऑप्शन को मैं ज़्यादा प्रीफर करता हूँ। तो ऑलरेडी ऑफकोर्स देख सकते हैं मैं यहाँ पे 10 टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं my team पर क्लिक करके एक एक करके सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाऊंगा, किस किस को ले सकते हैं, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं, ये सभी ऑप्शन मैं आपको दिखाने वाला हूँ। लेकिन इससे पहले कि वीडियो को शुरू करें, आप वीडियो में खो जाए, आपसे ज़रूर रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। My team पर क्लिक करके पहली टीम आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर काफ़ी बड़े बड़े प्लेयर खेल रहे हैं दोस्तों, जैसे कि सबसे पहले तो यहाँ पर के सिंह को मैंने लिया है। ये मतलब प्लेयर बड़े नहीं है लेकिन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है जितने भी मैचेस हुए, एक दो मैचेस हुए हैं उसमें। यहाँ पर बड़े बड़े प्लेयर देखिए, यहाँ पर मनीष पांडे है, मयंक अग्रवाल है, दीपक हुडा है, लोमरोर है। तो इस तरह से चारों बैट्समैन जो है तो काफ़ी बड़े नाम हो चुके हैं। भारत को के सभी लोग इनको जानते हैं, जो भी क्रिकेट खेलते हैं यानी क्रिकेट जानते हैं। जगदीश सुचित भी एक अच्छा नाम है, कृष्णप्पा गौतम भी एक बड़ा नाम है, तो इन दोनों को एज ऑलराउंडर मैं इस टीम में लूँगा। और सबसे ज़्यादा मेरे पास ऑप्शन है ए चौधरी, विजय कुमार, वी कौशिक, और यहाँ पर चौथा गेंदबाज भी मैं लूँगा, जैसे कि आप देख पा रहे खलील अहमद, ये भी एक अच्छा नाम है, तो इनको भी हम यहाँ पर ज़रूर ले लेंगे। तो कुल मिला के काफ़ी बड़े बड़े ऑप्शंस है, इसके बावजूद भी और भी कुछ अच्छे ऑप्शंस आपसे छूट रहे हैं दोस्तों। लेकिन ऐसा तो हम अकेले नहीं रहेंगे जिसके ऑप्शन छूटेंगे, सभी जो लोग हैं कुछ ना कुछ तो छूटने ही वाले प्लेयर। सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस जो रहा लोमरोर का रहा है, तो इसीलिए कैप्टन यहाँ पर उनको ज़रूर बनाऊंगा। तो वही के सिंह को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। दोनों बेस्ट है दोस्तों, अच्छी बैटिंग कर रही है दोनों ने दो पहली मैच में। हाँ, सिर्फ इतना कहूँगा, उल्टा करना चाहे तो उल्टा कर सकते हैं। के सिंह को कैप्टन, लोमरोर को वाइस कैप्टन। लेकिन लोमरोर एक अच्छा ऑप्शन है, एज अ गेंदबाज भी आप मतलब खेल सकते हैं ये, तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों डाल सकते हैं। लेकिन हालांकि अभी गेंदबाजी इतनी करते नहीं है, तो यहाँ पर मुझे लगता है लोमरोर को ही रखना ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए दोस्तों, टीम अच्छी है, ऑफकोर्स ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी लीगों के लिए बेस्ट टीम रहेगी, आप यूज कर सकते हैं। चलिए इस टीम को क्लोज कर लेते हैं। दूसरी टीम हमें देख लेनी है दोस्तों।
दूसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर मैं आपको के सिंह के साथ ही ज़्यादा प्रीफर तो मैं के सिंह के साथ ही करूँगा एज अ विकेट कीपर। और दो ऑप्शन है लेकिन कहीं ना कहीं मैं उनको भी आपको लेके ज़रूर दिखाऊंगा। लेकिन अभी फिलहाल चलते हैं बैटिंग पर। मयंक अग्रवाल, दीपक हुडा, एन जोस, आर समर्थ और लोमरोर, इस तरह से 5 बल्लेबाज है दोस्तों। मनीष पांडे को मैंने ड्रॉप किया है, मतलब परफॉर्मेंस उनसे भी ज़्यादा बढ़िया रहा है इन कुछ प्लेयरों का, तो ऐसा नहीं कि आप मनीष पांडे पर हर बार निर्भर रहेंगे, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चेंजेस करते रहेंगे तो आपके जीतने के चांसेस भी उतने बढ़ जाते हैं। तो ऑफकोर्स एक कीपर के बाद 5 बल्लेबाजों को लिया है, कृष्णप्पा गौतम और बेगड़े, इस तरह से 2 ऑलराउंडर को इस टीम में चूज कर रहा हूँ। और ऑफकोर्स 3 ऑप्शन बचे थे तो मैं ए चौधरी, कौशिक और खलील अहमद, इस तरह से 3 गेंदबाजों को यहाँ पर लेने वाला हूँ। तो अलग टीम बनाई है, अच्छी टीम लग रही है, फिर भी ऐसी रिस्की टीम नहीं लग रही है। कैप्टन की बात करूँ तो अग्रवाल को कैप्टन बनाना जरूरी है क्योंकि प्लेयर अच्छे हैं। लोमरोर को इनके साथ वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, दोनों बेस्ट है और अच्छा परफॉर्मेंस भी रहा है अभी तक। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग, सभी लीगों के लिए बेस्ट टीम हो सकती है, आप ज़रूर यूज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं। तीसरी टीम हमें देख लेनी है। तीसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर मैं आपको इससे पहले कि तीसरी टीम शुरुआत करूँ, लाइक ज़रूर कर दीजिए वीडियो को, क्योंकि काफ़ी दिमाग लगा के टीम्स बनानी पड़ती है दोस्तों। और अगर आपका एक लाइक काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, काफ़ी इससे हमें इंस्पिरेशन मिलता है। चले अब अभी फ़िलहाल मैंने तोमर को यहाँ पर एज अ विकेट कीपर ले लिया है, क्योंकि हर जगह पे हम सेम कीपर लेंगे और वो कल अगर अच्छा नहीं करता तो हमारी सभी टीमों को नुकसान हो सकता है, तो इसलिए यहाँ पर कहीं ना कहीं अलग चीज़ भी करना ज़रूरी है। मनीष पांडे, मयंक अग्रवाल, एन जोस और लोमरोर, इस तरह से 4 बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में लिया है और काफ़ी अलग अलग चेंजेस किए हैं। उसके बाद एक ही ऑलराउंडर रखूँगा, कृष्णप्पा गौतम। और इसके बाद सबसे सरप्राइजिंग बात यह है कि गेंदबाज, जी हाँ दोस्तों, 5 गेंदबाजों के साथ मैं जा रहा हूँ। चौधरी, विजय कुमार, राहुल चहर, हालांकि परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है राहुल चहर का, फिर भी हम सबको पता है किस तरह के गेंदबाज है, वी करियप्पा और ए खान, इस तरह से 5 गेंदबाजों को मैंने इस टीम में ले लिया है। ऐसा ना हो कि मैं हर बार बैटिंग पर ही ज़्यादा ध्यान दूं और गेंदबाज ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस कर जाए, तो इसीलिए ये भी ऑप्शन मैं आपको चूज करके दिखा दे रहा हूँ। 5 गेंदबाज, 4 बल्लेबाज, 1 ऑलराउंडर और 1 विकेट कीपर। तो बात कर लेते कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कृष्णप्पा गौतम हमें पता है किस तरह के ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा कर सकते हैं। मनीष पांडे भी अच्छे खासे बैट्समैन है, तो इसीलिए हम इन पर एज वाइस कैप्टन जरूर भरोसा कर सकते हैं। एज अ कैप्टन भी आप करना चाहे तो कर सकते हैं, मतलब मेरा कहना ये कि आप उल्टा भी करना चाहे तो कर सकते हैं। गौतम को वाइस कैप्टन और मनीष पांडे को कैप्टन भी बना सकते हैं। कुल मिला के टीम थोड़ी रिस्की है अगर विकेट कीपर की बात करें तो, लेकिन मुझे वैसे टीम अच्छी लग रही है। तो मुझे तो लगता है कि ग्रैंड लीग, बड़ी लीग, स्मॉल लीग सभी के लिए अच्छी है, लेकिन आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं। चौथी टीम हमें देख लेनी है। चौथी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर मैं फिर से के सिंह के साथ ही जाऊंगा। उसके बाद मयंक अग्रवाल, आर समर्थ और लोमरोर, तीन ही बल्लेबाजों को इस टीम में मैं रखूंगा। यहाँ पर मैंने सबसे अलग और सबसे अलग मतलब बहुत ही मुश्किल फैसला था, जगदीश सुचित, कृष्णप्पा गौतम, बेगड़े और कोंकना, ये एक अच्छे ऑलराउंडर हो सकते हैं। हालांकि परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा है, लेकिन कुछ टीमों में आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको ग्रैंड लीग जीतनी है तो कहीं ना कहीं आपको ज़रूर थोड़े अलग फैसले लेने पड़ेंगे और वो अगर सच में अच्छे पड़ जाते तो ग्रैंड लीग आपकी। गेंदबाजी में फिर से मेरे पास चौधरी है, वी कुमार है, विजय कुमार और यहाँ पर खलील अहमद को फिर से मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ। अब एक और डिसीजन मैंने थोड़ा अलग लिया है, यहाँ पर वी विजय कुमार को कैप्टन और जगदीश सुचित को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। हालांकि विजय कुमार एज अ गेंदबाज है, सुचित एज अ ऑलराउंडर है, लेकिन फिर भी मैं इनके साथ इसीलिए जा रहा हूँ क्योंकि परफॉर्मेंस, जी हाँ दोस्तों, परफॉर्मेंस काफ़ी मायने रखता है और विजय कुमार को का परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है, तो इसीलिए कैप्टन बना रहा हूँ। आप उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं। अब ये टीम ऐसी है दोस्तों कि आप मैं ज़रूर कहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसे ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी है तो आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं। पांचवी टीम हमें देख लेनी है। पांचवी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर अब मैं के श्रीतिज और के सिंह दो विकेट कीपर के साथ जा रहा हूँ। ऐसा ना हो कि हम कल हमारे मतलब दो विकेट कीपर अच्छा कर जाए और ड्रीम टीम में रहे और हम एक पर ही निर्भर रहे। तो हर एक वो ऑप्शन मैं आपको देना चाहता हूँ जिससे आपके ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस बढ़ जाए। तो इसीलिए मैंने थोड़ा हटके किया है। मनीष पांडे है, आर समर्थ है, लोमरोर है, ए मनोहर है और लांबा है। दोस्तों आपको याद होगा कि गुजरात टाइटन की तरफ से मनोहर ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया था, जितने भी उन्हें चांस मिले थे, तो इनको भी हम भूल नहीं सकते। हालांकि परफॉर्मेंस उनका अभी तक खास नहीं रहा, तो कुछ टीमों में आप लांबा और उनको मतलब मनोहर को जरूर ट्राई कर सकते हैं। सुचित और बेगड़े इस तरह से दो ही ऑलराउंडर रखूंगा और यहाँ पर थोड़ा अलग कर रहा हूँ, कृष्णप्पा गौतम को ड्रॉप करके उसके बाद राहुल चहर और विजय कुमार दो ही गेंदबाज यहाँ पर रखूंगा। ये भी थोड़ा हटके है, लेकिन कुल मिला के टीम इतनी भी बुरी नहीं है कि आप यूज ही ना करें। मनीष पांडे को कैप्टन, समर्थ को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ।
अच्छी टीम है लेकिन थोड़ी रिस्की है, तो मनीष पांडे को कैप्टन, समर्थ को वाइस कैप्टन इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि दोनों प्लेयर अच्छे हैं। हम सबको पता है कि मनीष पांडे तो अच्छे हैं, लेकिन समर्थ का परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है, तो इसीलिए यहाँ पर इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं। ऑफकोर्स ये टीम मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि मुझे लगता है थोड़ी ज़्यादा रिस्की टीम है, तो इसीलिए मैं ऐसा कह रहा हूँ। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं। छठी टीम हमें देख लेनी है। छठी टीम की बात करूँ तो फिर से के सिंह के साथ मैं जा रहा हूँ। इसके बाद मेरे पास बल्लेबाजी में देख सकते हैं मयंक अग्रवाल, दीपक हुडा, एन जोस, समर्थ और लोमरोड, इस तरह से 5 बल्लेबाज है जो कि बेस्ट है और आपको जरूर अच्छा करके दे सकते हैं। कृष्णप्पा गौतम आपके लिए ऑलराउंडर में रहेंगे। और यहाँ पर अब तक मैं ज़्यादा मतलब एक ही इस पर ध्यान दे रहा था, जैसे कि ज़्यादा बैटिंग पे ध्यान दे रहा तो गेंदबाजी में ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा था, और गेंदबाजी में ध्यान दे रहा तो बैटिंग में कम रहता। लेकिन इस बार ऐसा है कि मैंने 5 बल्लेबाजों के साथ चार गेंदबाज भी लिए, ए चौधरी, we Vijay Kumar, Kaushik और ए खान। ए खान भी अगर आप देखें ना तो परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रहा है उनका, हालांकि 1-2 मैचेस ही हुए लेकिन परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। <coughs> माफ़ कीजिएगा, के सिंह को कैप्टन और एन जोस को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। के सिंह का परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया रहा है और एन जोस का भी इतना बुरा नहीं रहा कि आप इनको एक यहाँ पर कहीं पे भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ना बनाए, तो इसीलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया है। ज़्यादा रिस्क नहीं लेने जा रहा हूँ, आप उल्टा करना चाहे तो कर सकते हैं। फिलहाल ये भी टीम थोड़ी अलग है, तो मुझे तो लगता है ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए भी यूज कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल ही आप स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना ही करें ऐसा मैं नहीं कहूँगा। आप पर तो छोड़ता हूँ, आपको यूज़ करनी तो आप कर सकते हैं। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं। सातवीं टीम हमें देखनी है। सातवीं टीम की बात करें तो फिर से आप देखेंगे तो के सिंह को मैं इस टीम में रख लूँगा। उसके बाद मेरे पास मयंक अग्रवाल, दीपक हुडा, लोमरोड, मनोहर, 4 अच्छे बैट्समैन मेरे पास फिर से मौजूद है। <clears throat> Jagdish सुचित और कृष्णप्पा गौतम फिर से 2 ऑलराउंडर है। और गेंदबाजी में फिर से मेरे पास ज़्यादा ताकत आ चुके हैं, 4 बल्लेबाजों के साथ साथ 4 गेंदबाज भी ले रहा हूँ। ए चौधरी, we Vijay Kumar, Khaleel Ahmed को इस बार लूंगा और एक हाथ, इस तरह से 4 गेंदबाज और 4 बल्लेबाज साथ में मेरे पास खेलने वाले हैं जो कि आपको काफ़ी फायदा करा के दे सकते हैं, आपको ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं। इस टीम का कैप्टन हुडा को बना रहा हूँ। हालांकि पहले मैच में मतलब इन्होंने जो भी 1 या 2 मैच मेरे ख्याल से खेली, परफॉर्मेंस खास नहीं रहा है, लेकिन फिर भी इनको कैप्टन जरूर बनाएगा। हम सबको पता है किस तरह के बैट्समैन है और किस तरह से गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इनको कैप्टन जरूर बनाएगा, कहीं ना कहीं आपको फायदा करा के दे सकते हैं। और साथ ही साथ अग्रवाल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया टीम है, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी लीगों के लिए बेस्ट टीम रहेगी, आप ज़रूर यूज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं। आठवीं टीम देख लेनी हमें।
आठवीं टीम की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने और भी अलग करने की कोशिश की, तोमर और के सिंह दोनों को साथ में लिया है, थोड़ा हटके ज़रूर है। उसके बाद मयंक अग्रवाल, एन जोश, समर्थ, लोमरोर और यहाँ पर चौहान को अभी तक एक भी टीम में नहीं लिया था, उनको ले लूँगा क्योंकि दोस्तों ये भी बंदा मतलब इतना भी बुरा नहीं है, अगर टीम में सिलेक्ट है तो अच्छा ही है। तो इसीलिए यहाँ पर कहीं ना कहीं इनको भी एक या दो टीमों में आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। जगदीश सुचित अकेले को ऑलराउंडर के तौर पर ले रहा हूँ और गेंदबाजी में चौधरी, कौशिक और राहुल चहर को मैं यहाँ पर ट्राई कर रहा हूँ। राहुल चहर का परफॉर्मेंस खास नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ज़्यादा इन टीमों में इनको इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, गेंदबाजी भी अच्छी करते हैं और बल्लेबाजी भी अच्छी कर सकते हैं। यहाँ पर ए चौधरी को और कैप्टन और वी कौशिक को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों काफ़ी बढ़िया गेंदबाज कर रहे हैं और अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, तो आप दोनों के साथ जा सकते हैं एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन दोनों को चूज कर सकते हैं। सिर्फ इतना कहूँगा, उल्टा करना चाहे तो आप उल्टा कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है इसी तरह से रखना ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ऑफकोर्स टीम अच्छी है, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी के लिए मुझे तो अच्छी लग रही है, लेकिन आप फिर भी सोच समझ के यूज कीजिएगा। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं। नौवीं टीम हमें देख लेनी है। नौवीं टीम की अगर बात करें तो यहाँ पर तोमर को और क्षितिज को दोनों को साथ में ले लूँगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर ऑफकोर्स सिंह का परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर है, लेकिन हो सकता है कल ये दोनों ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करें, सिंह का परफॉर्मेंस थोड़ा ख़राब रहे तो ये भी मतलब हो सकता है, तो इसीलिए ऐसा भी करना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। थोड़ी ज़्यादा रिस्की टीम बनेगी, लेकिन ठीक है, एक आध टीम थोड़ी थोड़ी रिस्की भी बनाना जरूरी है दोस्तों। मनीष पांडे, अग्रवाल, समर्थ, लोमरोर, चार बल्लेबाज मेरे पास रहेंगे। सुचित, गौतम और बेगड़े, इस तरह से तीन ऑलराउंडर रहेंगे और चौधरी और खलील अहमद दो ही गेंदबाज यहाँ पर मैं रखूंगा। थोड़ी अलग टीम जरूर है दोस्तों, लेकिन फायदेमंद साबित हो सकती है। आर समर्थ को कैप्टन, बेगड़े को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, दोनों बेस्ट है दोस्तों, आप जरूर ऐसा कर सकते हैं। ग्रैंड लीग के लिए 100% यूज़ करनी ही करनी है, स्मॉल लीग के लिए ना ही यूज़ करें तो बेटर रहेगा। थोड़ी ज़्यादा रिस्की टीम है तो इसीलिए मैं ऐसा कह रहा हूँ। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं। 10वीं और आखिरी टीम हमें देख लेनी है। 10वीं और आखिरी टीम में मैं फिर से यहाँ पर के सिंह के साथ जा रहा हूँ, उसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा। उसके बाद मनीष पांडे, मयंक अग्रवाल, दीपक हुडा, लोमरोर, चार एक्सपीरियंस गेंद बल्लेबाजों को इस टीम में रखूंगा। उसके बाद कृष्णप्पा गौतम अकेले रहेंगे मेरे पास ऑलराउंडर में। और फिर से एक बार गेंदबाजी मैंने मजबूत करने की पूरी कोशिश की, चौधरी, विजय कुमार, कौशिक, खलील अहमद और ए खान। तो इस तरह से 5 गेंदबाजों को मैं इस टीम में रखूंगा ताकि आपको बैटिंग तो अच्छी हो ही, लेकिन उसके साथ साथ गेंदबाजी भी आपकी अच्छी हो और आप ग्रैंड लीग जीत सके।
मेरा पूरा ध्यान यही रहता है कि आपको मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँ कि ग्रैंड लीग जिता सकूँ। यहाँ पर विजय कौशिक को कैप्टन और के सिंह को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों बेस्ट है दोस्तों, आप दोनों के साथ ज़रूर जा सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा अलग कैप्टन और वाइस कैप्टन इसीलिए डिसाइड किया है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कल ये ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करे और आपको ग्रैंड लीग जीतने में ज़्यादा फायदा हो, क्योंकि दोस्तों इन दोनों पर ज़्यादा लोग ध्यान देंगे नहीं मुझे लगता है, और अगर आप करते हैं तो सबसे ज़्यादा अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको होगा, तो इसीलिए ऐसा भी करना फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। ऑफकोर्स टीम काफ़ी बढ़िया है, ग्रैंड लीग के लिए, बड़ी लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए, किसी भी लीग के लिए मुझे तो कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी अगर आपको लगता है तो ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज़ कर लीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए ना भी यूज़ करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो I hope मैंने पूरी अच्छे से 10 टीमें आपको देने की कोशिश की। I hope आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए। साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया उसकी जगह पे किसको लिया गया है। साथ ही साथ कुछ और टीमों के स्क्रीनशॉट शेयर करने की कोशिश करूँगा, तो इसीलिए अगर आप टेलीग्राम को ज्वाइन करते हैं तो ज़्यादा फायदा हो सकता है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और गुड नाइट।